अड्डे पे आप लोगों का स्वागत है। अबे ये जुआ खेलने का अड्डा नहीं है, खाना बनाएंगे और मिल के खाएंगे उसका अड्डा है। समझ में आया ना? ज़्यादा दिमाग मत दौड़ाइए। अब पकौड़ा बनाएंगे। देखिए जो ब-, नहीं बनता वो ठेला वगैरह पे रेडी पे जो पकौड़ा तान, अ, bread pakoda तलता है, बड़ा गजब का लगता है और बहुत ताम झाम नहीं रहता है। बहुत बड़ा बड़ा मतलब वीडियो वो जो बनाता है ना वो बत-, अजीब से कुछ बता देता है, जो बनाए भी नहीं करता है लोग सब। तो अच्छा सिंपल ढंग से पकौड़ा बनाने वाले हैं हम। तो तीन सौ ग्राम पहले बेसन ले लिए हैं, ठीक है। इसमें आधा चम्मच आपको अजवाइन डाल देना है, छोटका चम्मच से डाल देना, करछुल मत, मत इस्तेमाल कर लेना, ठीक है। नमक डाल देना, अब जितना जीभ को लपलपाती है उतना नमक। तीन चुटकी, ऐसे चुटकी से तीन चुटकी खाने का सोडा, बेकिंग सोडा नहीं डालना है, ठीक है। पानी डालना है, पानी थोड़ा थोड़ा। अब सब क्यों बोलता है कि थोड़ा थोड़ा ही पानी डालो, एक साथ क्यों नहीं बलबला के डाल देता है सब? थोड़ा थोड़ा इसलिए डालोगे ना, जब थोड़ा डालोगे तो अच्छी तरह इसको मिलाओगे ना तो इसमें जो वो गुठलियाँ रहेंगी ना वो नहीं बनेगा। बाद में थोड़ा ज़्यादा पानी डाल लेना। और ये देख लो, ऐसा इसका ये होना चाहिए जो थिकनेस है। आप इसको फ्लोइंग और ज़्यादा, अ, ढीला कर सकते हैं, बट मुझे ऐसा ही चाहिए रहता है तो मैं संतुष्ट हूँ, है ना। इसको ढक के कम से कम सुस्ताने दीजिएगा, अ, दस मिनट तक, ठीक है। सुस्ता, अ, जब तक वो सुस्ताता है तब तक हम ये, अ, पाँच गो बॉयल आलू ले लिए हैं जिसको हम गंजा किए हैं, नाई के पास नहीं ले गए हैं, खुद ही गंजा कर दिए हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें अदरक और हरी मिर्च है, ठीक है। एक चम्मच अदरक चॉप किया हुआ, दो चम्मच, अ, हरी मिर्च चॉप करके, ठीक है। हरा धनिया दो चम्मच चॉप करके, नमक, अ, स्वाद के अनुसार। यह है ब्लैक पेपर पाउडर, जो कुट्टल करिया म-, मिर्चाई नहीं तो का, काली मिर्च वो डाल दीजिएगा। चाट मसाला थोड़ा सा और थोड़ा सा गरम मसाला, छोटा चम्मच से एक चौथाई चम्मच, ये तीनों चीज़। और ये, अ, भुना हुआ जीरा पाउडर, ये भी ए, ए, आ, मतलब जो चौथाई चम्मच होता है उतना। और अब इसको लबड़ चौथर करके अच्छी तरह मैश कर देना है, एकदम म-, मतलब स्मूथ सा हो जाना चाहिए। अभी मैं आपको दिखा दूंगा, एकदम हाथों में डालेंगे तो एकदम स्मूथ सा हो जाएगा। और लगे, ल-, लगे हाथ है ना, थोड़ा सा खा के भी देख लीजिएगा, बड़ा मस्त बनता है। ये देखिए कितना स्मूथ है, ठीक है। ये हो गया। बहुत इसको फ्राई करने वगैरह का तो कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ये ही बहुत होता है। अब एक ब्रेड लेना है, इसके ऊपर ये लबड़ चौथा डालना है और चारों कोनों में से धपाक से फैला देना है। ये तो सिंपल सबको आता ही होगा, ठीक है। एक और ब्रेड लेना है, इसके ऊपर धो के इसको मसल देना है, दबा देना है, हम्म? और फिर क्या करना है, इसके बाद क्या करना है, इसको ऐसे तिरछा में कट कर लेना है। तिरछा कट करने के लिए हम एक चॉपर ले लेंगे और उस पर ऐसे, अ, कट कर लेंगे। देखिए तिरछा कट कर लेना, कितना खुश हो रहा है ऐसे कि मतलब जैसे पद्म भूषण मिल गया है इसको मतलब कट करने पे। अब कोई कलाकारी नहीं किया, सब कर लेता है ऐसे, समझे, ज़्यादा खुश मत हो तू, हैं। अब इसको बेसन में ऐसे लपेट लेना है और ऐसे ऊपर उठा लीजिएगा ताकि एक्स्ट्रा जो है वो निकल जाए। अब सिंपली, अ, तेल में डाल देना है, मीडियम फ्लेम पे ऑयल गरम करिएगा और एक एक करके जितनी कढ़ाई में आता है डाल दीजिएगा और दो तीन मिनट तक पकने दीजिएगा, फिर फ्लिप कर दीजिएगा, फिर दो तीन मिनट पकने दीजिएगा और बस ये पकौड़ा बनके तैयार हो जाएगा। खूब ज़्यादा लाल नहीं कीजिएगा, थोड़ा सा मतलब डल कलर ही रहता है, वो बड़ा बढ़िया लगता है। तो अब इसमें से आपको इसको निकाल लेना है। ये पकौड़ा बनने में पाँच से छः मिनट लगेगा फ्राई करने में, ठीक है। अब इसको निकाल आया है, देखिए बटरफ्लाई बन चुका है, है ना, बटरफ्लाई। और आपको रेसिपी अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, उत्साह भरेगा, मेरा भी वीडियो बनाने का मन करेगा, तो इतना तो आप कर ही सकते हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thank you so much.